प्यारे बच्चों, आज हम इस वीडियो में देखेंगे डॉक्टर और रोगी में संवाद या वार्तालाप भी कह सकते हैं या बातचीत बोल सकते हैं आप, ठीक है। तो आपके एग्जामों में टेंथ क्लास में हिंदी के विषयों में पूछा जाता है कि डॉक्टर और रोगी के बीच में संवाद लिखें, तो बड़े ही आसान से शब्दों में आप लिख सकते हैं। तो मैं इसको बहुत ही आसान से शब्दों में बताने का प्रयास किया हूँ। चलिए देखिए, डॉक्टर और रोगी के बीच में किस प्रकार से संवाद होता है, बातचीत होता है। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि आखिर में डॉक्टर और रोगी के बीच में क्या हो सकती है बात, ठीक है, क्या बातचीत हो सकती है। तो एक रोगी अपना दुखड़ा सुनाएगा किसको, डॉक्टर को, है ना। और डॉक्टर फिर क्या करेंगे, डॉक्टर क्या करेगा, उनकी बीमारियों की हालात को समझकर फिर क्या करेंगे, उनका इलाज करेंगे, दवाई देंगे, ठीक है। तो कुछ इसी प्रकार से डॉक्टर और रोगी के बीच में क्या हो सकती है, बातचीत हो सकती है। तो चलिए बिना देर किए हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आपके सामने पहले है रोगी, है ना। रोगी जब डॉक्टर के यहाँ जाते हैं तो देखिए सबसे पहले वो क्या बोलते हैं, है ना। पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि जब भी रोगी डॉक्टर के पास जाते हैं तो क्या पहले बोलते हैं, है ना। तो देखिए, रोगी डॉक्टर के पास जाता है और कहता है कि नमस्ते डॉक्टर साहब, नमस्ते डॉक्टर साहब। तो डॉक्टर इस बात पे क्या कहते हैं, डॉक्टर कहते हैं कि नमस्ते, बैठिए, क्या तकलीफ़ है। तो इस बात पे फिर रोगी कहता है कि मुझे दो दिन से बुखार है, साथ ही बदन में हल्का दर्द और खांसी भी है। रोगी ने बोला कि मुझे दो दिन से बुखार है, साथ ही बदन में हल्का दर्द और खांसी भी है। तो डॉक्टर ने इस बात पे क्या कहता है, डॉक्टर ने बोला आपका नाम क्या है, आपका नाम क्या है। तो देखिए फिर इस बात पे रोगी क्या कहते हैं, रोगी कहता है कि जी मेरा नाम श्रवण कुमार है, मेरा नाम श्रवण कुमार है। डॉक्टर ने पूछा कि आपका नाम क्या है, तो रोगी ने कहा कि जी मेरा नाम श्रवण कुमार है। डॉक्टर ने फिर पूछा कि आपका उम्र, तो रोगी ने जवाब दिया पच्चीस वर्ष, ठीक है। तो डॉक्टर ने फिर क्या बोला कि यह थर्मामीटर मुंह में रखो, साथ में रक्त यानी ब्लड की जांच भी करनी है, ठीक है। डॉक्टर ने बोला कि यह थर्मामीटर मुंह में रखो, साथ ही आपका ब्लड चेक भी होगा, ठीक है ना। चलिए देखिए, अब देखिए आगे क्या होता है फिर। तो फिर इस बात पे रोगी बोला, जी डॉक्टर साहब। यानी कि रोगी ने डॉक्टर की बात को स्वीकारा और कहता है कि जी डॉक्टर साहब, ठीक है। तो डॉक्टर ने फिर क्या किया, जो उनको जांच करना था, जांच करने के बाद बोला, घबराने की कोई बात नहीं है, यह तो साधारण बुखार है, मैं कुछ दवा लिख दे रहा हूँ, सुबह शाम सेवन करें, ठीक हो जाएंगे, है ना। डॉक्टर बोला कि जांच करने के बाद डॉक्टर बोलता है कि घबराने की कोई बात नहीं है, यह तो साधारण सा बुखार था, है ना, मैं कुछ दवा लिख दे रहा हूँ, आप इसे सुबह शाम सेवन करें, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, ठीक है। तो रोगी ने इस बात पे क्या बोला, उनको तो दवाई मिल ही गई है ना, बस अब क्या था, उनको घर जाने की बारी आ गई। तो डॉक्टर से, डॉक्टर से अनुमति लेता है और रोगी जाते जाते कहता है, ठीक है डॉक्टर साहब, धन्यवाद, ठीक है। तो देखें आप कि कितने सरल वो आसान भाषा में हमने आपके लिए ये डॉक्टर और रोगी के बीच में संवाद लेके आया है ना। तो आपके एग्जामों में जब भी इस प्रकार से पूछा जाए तो बड़े ही सरल वो आसान भाषा में आप लिख सकते हो, है ना। ऐसे सारे प्रश्नों को देखकर आप बिल्कुल आप घबराओ नहीं, है ना। जो आपके मन में हो वो आप लिख डालो, ठीक है ना। बस आपको बहुत छोटा भी नहीं लिखना है और ज़्यादा बड़ा भी नहीं करना है, बिल्कुल मध्यम साइज में आपको लिखना है, ठीक है ना। तो चलिए, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर कमेंट कर बताएं और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप अपने दोस्तों में शेयर करें, जिससे कि सभी विद्यार्थियों को इसका फ़ायदा मिल सके। तो हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।